नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत है एक बार फिर से। आज हम बात करेंगे नाइन्थ ऑफ जुलाई के एडिटोरियल सेशन की। आइए करते हैं start. Your limitation it's only your imagination. आपने अगर अपने सोच का दायरा छोटा रखा है तो आप ज़िंदगी में कोई बड़ा काम नहीं कर पाएंगे, ये इसका मतलब है और निश्चित रूप से ये बात सही भी है। अपनी इमेजिनेशन को बढ़ाइए अगर आप कुछ बड़ा करना चाहते हैं। Think big if you really want to achieve big. Ashish Classes App को आप डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से। यहाँ पर काफ़ी सारे पेड कोर्सेज अवेलेबल होते हैं। इन कोर्सेज में से किसी भी कोर्स को आपको लगे कि हाँ आपके लिए ये कोर्स बेनिफिशियल है, आप उसे बाई कर सकते हैं। आज का जो एडिटोरियल है ऑन टॉप, ये एक पॉलिटिकल आर्टिकल है और कहें कि नीतीश कुमार जो बिहार के मुख्यमंत्री हैं उनके बारे में ये आज का आर्टिकल है। ऑन टॉप इसीलिए कहा गया है कि नीतीश कुमार हमेशा से टॉप पर ही हैं और फिलहाल भी लेखक के अनुसार इस बार भी उनको कोई चुनौती सामने नहीं आने वाली, एक बार फिर से वो मुख्यमंत्री बन सकते हैं। इस बारे में यह आर्टिकल आज आपको बताएगा। तो अंत में आपको ट्रांसलेशन के सेंटेंसेस मिलेंगे, पता ही है आपको। साथ ही में मैच द कॉलम्स की एक एक्सरसाइज हमारे साथ रहती है हमेशा, वो पता है आपको। ईडियम्स एंड फ्रेजेस भी हम डिस्कस करते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें आपको एक ही सेशन में देखने को मिलती है। आप ट्रांसलेशन भी सीखते हैं, आप ग्रामर भी सीखते हैं, वोकेबलरी भी सीखते हैं। तो पूरा सेशन आप देखें और ज़रूर से दोस्तों के साथ शेयर करें। जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको नोट करते चलें। और अगर आपको ये सेशन पसंद आता है तो ज़रूर से लाइक करें, लाइक करना ना भूलें। आइए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन ऑन टॉप। देखिए, ऑन टॉप का मतलब हो गया टॉप पर। अब टॉप पर इसका मतलब क्या हुआ कि भाई सबसे ऊपर है ये, इनसे ऊपर कोई नहीं है, ये कहना चाहता है। अब यहाँ पे क्या कहा गया है फर्स्ट स्लाइड में, आइए चर्चा करते हैं। देखिए, in the last 15 years Bihar chief minister Nitish Kumar has been on the winning side of all elections barring one to the Lok Sabha in 2014. एक बात यहां पे समझना, इलेक्शन जो शब्द होता है इसके बाद में आपको टू का प्रयोग देखने को मिलता है। इलेक्शन जो शब्द है उसके बाद में आपको प्रयोग देखने का मिलता है टू का, कि इलेक्शन कहाँ का है, किस सीट का है, उसके लिए इलेक्शन के साथ में टू लगेगा। ठीक है, ये बात आपको पता लगेगी। देखिए यहां पे दे रखा है ऑल इलेक्शंस, फिर यहां पे समझाया गया टू द और लोकसभा, ये दे रखा है। ठीक है, तो इन द लास्ट 15 इयर्स का मतलब हो गया पिछले 15 सालों में। इन द लास्ट 15 इयर्स, पिछले 15 सालों में बिहार चीफ मिनिस्टर, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, नीतीश कुमार सब्जेक्ट हो गए। Has been on the winning side, has been का मतलब ऐसे रहे हैं। अगर आप बीन के साथ में कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं जोड़ते हैं तो इसका मतलब निकल कर आएगा कि ऐसा हुआ है, ऐसा रहे हैं। तो नीतीश कुमार जो है वो विनिंग साइड पर ही रहे हैं इन ऑल इलेक्शंस, मतलब सभी चुनाव में। तो सभी चुनाव में ये क्या रहे हैं, विनिंग साइड पर। इसका मतलब ये हुआ कि हमेशा ये जीतते ही रहे हैं।
तो पिछले पंद्रह सालों से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो है वो हमेशा सभी चुनाव में जीतते रहे हैं, केवल एक को छोड़कर। ये बारिंग जो शब्द है ये एक प्रेपोजिशन होता है, इसका मतलब देखिएगा except for, other than, apart from या ओमिटिंग। इसका मतलब है इसको छोड़कर, इसके अलावा। तो किसके अलावा? वन, एक चुनाव को छोड़कर। वो चुनाव कौन सा था? तो चुनाव था लोकसभा का। तो देखो चुनाव किसका था, इस कारण से टू लगा हुआ है। चुनाव था लोकसभा का, कब की बात है? 2014 की बात है। ईयर का नाम अगर दे रखा होगा, वर्ष का नाम दे रखा होगा, तो इनका प्रयोग करते हैं, ये भी पता है आपको। तो इन इन लाइंस के अंदर हमने क्या सीखा, नीतीश कुमार सब्जेक्ट है, इसकी जो वर्ब है वो हैज बीन है, चूंकि हैज के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है, इसलिए यहाँ पे बी की थर्ड फॉर्म बीन का प्रयोग है, ठीक है। और फिर हमने सीखा बारिंग एक प्रेपोजिशन है, इसका मतलब के अलावा होता है, ये सब सिनोनिम्स में काउंट कर सकते हो। एक चीज सीखी कि इलेक्शन के साथ में टू लगता है कि इलेक्शन किसका है, राज्यसभा का है, विधानसभा का है, इस सीट का है, लोकसभा का है, उसके लिए टू लगता है। और लोकसभा राज्यसभा इनसे पहले द का प्रयोग करते हैं, ये बात भी यहां से सीख सकते हैं, लोकसभा के पहले द लगा रखा है। बात समझ में आ गई। तो नीतीश कुमार पिछले पंद्रह सालों में हमेशा हर चुनाव जीतते रहे हैं, केवल एक चुनाव हारे थे, वो चुनाव था 2014 का लोकसभा चुनाव। आगे कह रखा है in 2005 and 2010 he led the NDA to power in the state. क्या कहना चाह रहे हैं कि 2005 और 2010 में उन्होंने एनडीए को पहुंचा दिया, कहां पर? सत्ता में। कहां की बात है? राज्य की। राज्य कौन सा है? बिहार है। तो कहना क्या चाह रहा है कि 2005 और 2010 में इन्होंने एनडीए को लीड करके पहुंचा दिया स्टेट में, मतलब यहां पे पावर में पहुंचा दिया बिहार में। तो देखो यहां पे एक तो आपको वर्ष का नाम दे रखा है 2005 एंड 2010, इसलिए इनका प्रयोग है। तो 2005 और 2010 ये दो साल ऐसे थे, इनमें ही ये नीतीश कुमार के लिए प्रोनाउन है। लेड का मतलब लीड किया, लीड का मतलब इनके नेतृत्व में ये आगे बढ़ी है। तो इन्होंने क्या किया, एनडीए जो कि नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस है, जिसमें बीजेपी के बीजेपी एक मुख्य पार्टी है, तो इस एनडीए को इन्होंने लीड किया। कहां तक लीड किया है? किया है पावर तक, मतलब पावर तक पहुंचा दिया। कहां पर? स्टेट में। स्टेट की बात हम कर रहे हैं बिहार की, इसी कारण से द का प्रयोग है, क्योंकि हमें पता है कि बिहार की बात चल रही है। आगे देखिएगा तो इन 2014 ही पार्टेड विद द बीजेपी. 2014 के अंदर क्या हुआ, फिर से देखो वर्ष का नाम है तो इनका प्रयोग है। पार्ट विद जो है अब इसका मतलब अपने रास्ते अलग कर लेना या फिर छोड़ देना, साथ छोड़ देना, अलग हो जाना। तो इसके सिनोनिम्स हैं वो रिलिंक्विश हो सकता है, गिव अवे हो सकता है, गेट रिड ऑफ हो सकता है। 2014 में इन्होंने बीजेपी से नाता तोड़ लिया, बीजेपी से अलग हो गए। बीजेपी से पहले द इसलिए है क्योंकि राजनीतिक पार्टी के नाम से पहले हमें द का प्रयोग करना पड़ता है। ये बात आप नोट करेंगे कि पॉलिटिकल पार्टी जो भी हैं, जो भी राजनीतिक पार्टीज हैं, इनसे पहले आपको किसका प्रयोग करना पड़ता है? द का प्रयोग करना पड़ता है। राजनीतिक पार्टियों के नाम से पहले द लगाना पड़ता है। तो 2014 में उन्होंने बीजेपी से अपना नाता तोड़ लिया, रिफ्यूजिंग मतलब इनकार करते हुए, क्या, टू एक्सेप्ट नरेंद्र मोदी। इन्होंने कहा कि मैं स्वीकार नहीं करता नरेंद्र मोदी को, किस रूप में, प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट के रूप में, प्रधानमंत्री के उम्मीदवार के रूप में मैं इनको स्वीकार नहीं करता। ये कहते हुए इन्होंने बीजेपी से अपना रास्ता अलग कर लिया। तो इस स्लाइड में सीखने को बहुत कुछ था। आपको बारिंग का पता लगा कि प्रेपोजिशन है, इसके सिनोनिम्स का पता लगा, पार्ट विद क्या होता है ये हमने जाना। हमने जाना कि पॉलिटिकल पार्टीज के नाम से पहले द लगता है। हमने जाना कि इलेक्शन किसका है उससे पहले टू लगेगा। ये सब चीजें डिस्कस कर ली हैं। आ जाइए नेक्स्ट में, after his party the Janata Dal. फिर देखो राजनीतिक पार्टी का नाम है तो द है। Fared badly electorally, he vacated the CM's post for Jitan Ram Manjhi, a Dalit leader, in political maneuvering that went out of his control soon. After his party the Janata Dal. अब इनकी पार्टी का नाम क्या था? जनता दल था। जनता दल यूनाइटेड, जेडीयू बोलते हैं इसको। तो कह रहे हैं कि फिर उनकी पार्टी जनता दल यूनाइटेड जो है ना, फेयर्ड बैडली। अब देखो कई बार तो आपको फेयर वेल देखने को मिलता है, कई बार तो आपको देखने को मिलता है फेयर वेल। एक फेयरवेल अलग होता है जो विदाई होती है, ये फेयरवेल अलग है। एक होता है फेयर बैडली। अगर फेयर बैड वेल दे रखा है इसका मतलब अच्छा परफॉर्म किया, और फेयर बैडली है तो खराब परफॉर्म किया, ये कहना चाहता था। यहाँ पे उसकी परफॉर्मेंस खराब रही। तो कह रहा है उनकी पार्टी जो है जिसका प्रदर्शन खराब रहा, इलेक्टोरली मतलब चुनावी रूप से, इलेक्टोरल ये चुनाव होता है, है ना, इलेक्टोरली ये चुनावी रूप से, तो चुनाव की अगर बात करें तो इनका परफॉर्मेंस, इनकी पार्टी का परफॉर्मेंस खराब रहा। उसके बाद आफ्टर दे रखा था ना, तो इसके बाद में ही vacated the CM's post. Vacate का मतलब खाली करना, उन्होंने क्या किया कि सीएम की पोस्ट को खाली कर दिया, मुख्यमंत्री के पद को खाली कर दिया। किसके लिए? जीतन राम मांझी के लिए। जीतन राम मांझी कौन है? ये एक दलित लीडर है, ठीक है, दलित नेता हैं। और किसके लिए किया था? इन पॉलिटिकल मनूवरिंग, पॉलिटिक राजनीतिक मनूवरिंग का मतलब युक्ति कौशल कह सकते हो, चालाकी कह सकते हो। चालाकी के कारण कुछ चालाबाजी इन्होंने चलाई थी। दैट वेंट आउट, और दैट जो है वो मनूवरिंग के लिए आ रहा है, ठीक है, रिलेटिव प्रोनाउन है, संबंध होगा पहले वाले शब्द से जिसे हम कहेंगे एंटीसीडेंट, ये एंटीसीडेंट है। तो मनूवरिंग, वो मनूवरिंग या वो युक्ति कौशल या वो चालाकी जो कि उनके कंट्रोल से बाहर हो गई, सून का मतलब शीघ्र ही, that went out of his control, जो उनके कंट्रोल से बाहर हो गई, सून शीघ्र ही। एक बात और समझेंगे, आउट के साथ में प्रेपोजिशन ऑफ लगता है, और कई बार जब एग्जाम में कॉमन एरर का प्रश्न बनता है वहां पे आपको फ्रॉम दे रखा होता है, वो गलत हो जाता है। मनूवर का मतलब क्या है? तो मनूवर का गैम्बिट है, टैक्टिक है, रूज है, आर्टिफिस है, प्लॉय है। आप यहां पे स्ट्रेटेजम भी कर सकते हो, स्ट्रेटजेम का मतलब भी चालाकी ही होता है, ठीक है। ये चालाकी, रणनीति कौशल, युक्ति कौशल इसको बोलते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने एक बहुत सिंपल सी बात कही है कि भाई जब उनकी पार्टी जनता दल यूनाइटेड इनकी पार्टी का नाम है, जब इनकी पार्टी ने चुनाव के अंदर खराब प्रदर्शन किया तो उन्होंने सीएम का पद छोड़ दिया। किसके लिए छोड़ा? जीतन राम मांझी के लिए। ये कौन है? एक पॉलिटिकल लीडर है। क्यों छोड़ा? ये भी राजनीतिक कोई चाल थी, लेकिन ये जो चाल है वो उनके कंट्रोल से बाहर हो गई। बात समझ में आ गई। सून जो है एडवर्ब होता है, याद रखिएगा, सून एडवर्ब होता है, तो इसलिए वेंट जो है वर्ब, इसकी विशेषता बताने के लिए यहाँ पे सून का प्रयोग है, तो ये यहाँ पे एडवर्ब के रूप में है। आगे देखिए, <clears throat> He reclaimed the chair and went on to fight. Reclaim का मतलब, री का मतलब दोबारा, क्लेम का मतलब दावा करना। अब ये ही है वो नितिन, अ, कुमार के, नीतीश कुमार के लिए है। तो उन्होंने फिर से दावा किया द चेयर, कुर्सी पर। कुर्सी कौन सी? मुख्यमंत्री की। ये कुर्सी छोड़ दी थी इन्होंने, लेकिन उनकी जो चाल है उल्टी पड़ गई, तो इन्होंने फिर से दावा किया चेयर पर। And went on to fight, went on to या गो ऑन टू का मतलब हो गया कि ऐसा उन्होंने प्रयास किया, ठीक है। फिर इन्होंने मतलब इस लेवल पर गए, इस स्तर पर गए, इसके लिए गो ऑन टू या वेंट ऑन टू करते हैं। गो ऑन टू का शुरुआत करना भी होता है। तो उन्होंने क्या किया, चुनाव लड़ा and win the 2015 assembly election, और क्या किया, जीत गए। कब का इलेक्शन? 2015 का। कौन सा इलेक्शन? विधानसभा चुनाव को असेंबली इलेक्शन बोलते हैं। जीते किससे? In alliance with the RJD. अब आरजेडी भी पार्टी का नाम है तो द का प्रयोग है। इन अलायंस विद का मतलब इस गठबंधन में, अलायंस का मतलब गठबंधन होता है, तो आरजेडी के साथ में गठबंधन किया, लालू प्रसाद यादव की ये पार्टी है आरजेडी, आरजेडी के साथ गठबंधन किया और वो जीत गए 2015 में। फिर कह रहा है द कांग्रेस, कांग्रेसी पार्टी का नाम तो दे लग रहा है, कांग्रेस के साथ गठबंधन किया, और अदर स्मॉल पार्टीज, और छोटे-छोटे अन्य पार्टीज थी उनके साथ गठबंधन किया। On the social justice plank, किस बेसिस पर? सोशल जस्टिस के बेसिस पर। अब ये जो प्लैंक है ये एक प्रकार से बेस कह रहा है। प्लैंक का वैसे तख्त होता है, तख्ता होता है, लेकिन यहाँ पे इसका मतलब आधार है, तो सामाजिक न्याय के आधार पर, इस बेस पर इन्होंने चुनाव लड़ा कि सामाजिक न्याय दिलाएँगे सभी लोगों को, और इसके, अ, बेस पर वो जीत गए चुनाव इन इन पार्टीज के सहयोग से। तो यहाँ जो बातें की है इसमें इतनी सी बात है कि उन्होंने चेयर पर, मुख्यमंत्री के चेयर पर फिर से दावा किया, उन्होंने चुनाव लड़ा और 2015 का चुनाव जीत गए। फिर कह रहा है कि ये चुनाव कौन सा था, विधानसभा का चुनाव था, और इसके लिए उन्होंने गठबंधन किया आरजेडी के साथ, कांग्रेस के साथ और अन्य छोटी-छोटी पार्टीज के साथ। और किस आधार पर चुनाव लड़ा था, सोशल जस्टिस प्लैंक या फिर गठबंधन किस आधार पर बनाया था, तो सामाजिक न्याय के आधार पर गठबंधन बनाया था। आगे कह रहा है he had bitterly fought RJD founder Lalu Prasad since his exit in 1993 from the Janata Dal mothership in which they both had cohabited for long. He had bitterly fought, bitterly मतलब बहुत ही बुरे तरीके से एडवर्ब है, फोर्ट है वो फाइट की सेकंड फॉर्म है, लड़ाई करी। तो ही हैड बिटरली फोर्ट, वो लड़ चुके थे किससे, आरजेडी फाउंडर, आरजे, आरजेडी किसकी पार्टी है, लालू प्रसाद यादव की पार्टी है। तो लालू प्रसाद यादव से उनकी लड़ाई हो चुकी थी। कब से, सिंस हिज एग्जिट, जब से उनका एग्जिट हुआ था, जब वो निकल कर आए थे इस पार्टी में।
भी देखो क्या था कि उन्नीस सौ तिरानवे तक ये दोनों ही एक ही पार्टी का हिस्सा थे, लालू प्रसाद यादव नीतीश कुमार दोनों एक ही पार्टी का हिस्सा थे। फिर हो सकता है इनके कोई स्वार्थ टकरा गए हों और उन कॉन्फ्लिक्ट के चलते उन्नीस सौ तिरानवे में इनका एग्जिट हो गया। किससे? जनता दल मदरशिप। ये जनता दल मदरशिप मतलब जनता दल जो है दोनों की पार्टी थी, लालू प्रसाद यादव की पार्टी भी थी, नीतीश कुमार की पार्टी भी थी। फिर ये बाहर निकल गए उस पार्टी से, ठीक है। तो सिंस हिज एग्जिट, जब से उनका एग्जिट हुआ उन्नीस सौ तिरानवे में, जनता दल मदरशिप, मदरशिप इसलिए बोला गया है क्योंकि ये एक कह सकते हो कि मात्र संस्था थी, एक मात्र पार्टी थी, है ना। तो ऐसी पार्टी यहाँ पे थी जो दोनों उसके अंदर थे, इन विच जिसमें दे, ये दे आ रहा नीतीश कुमार और किसके लिए, लालू प्रसाद यादव के लिए, <clears throat> ठीक है, लालू प्रसाद यादव के लिए आ रहा है। तो ये दोनों ही जो थे, बोथ दोनों हेड को हैबिटेड, को जहां लगता है उसका मतलब साथ होता है, जैसे को एजुकेशन सह शिक्षा होती है, वैसे को हैबिटेड, हैबिट का मतलब होता है आवास करना, निवास करना, रहना, ठहरना। तो को हैबिट का मतलब दोनों साथ में ही थे फॉर लॉन्ग, काफी लंबे समय तक। बात समझ में आई? तो कह रहा है कि उन्होंने काफी ज्यादा मतलब बुरे तरीके से लड़ाई लड़ ली थी आरजेडी के संस्थापक लालू प्रसाद से, जब से उनका एग्जिट हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में जनता दल से। आप इसको यूं मान लो कि जब से वो एग्जिट हुए जनता दल, जो कि मदरशिप थी, जिसमें दोनों ही नेता जो थे वो साथ में थे काफ़ी लंबे समय तक, जब इनकी लड़ाई हो गई थी, मतलब लड़ाई कब हुई, जब उन्नीस सौ तिरानवे में इनका एग्जिट हो गया, तब उनकी लड़ाई हो गई थी, काफ़ी बुरे तरीके से लड़ लिए थे। बिटरली का मतलब बहुत ही ज़्यादा इंटेंसिवली यू कैन से, ठीक है। तो यहाँ पे सीखने की बात क्या थी, यहाँ पे ज़्यादा कुछ खास नहीं था, पार्टीज के नाम से पहले दे लगता है, ये हमने एक दो बार और देखा। प्लैंक का मतलब बेस आप नोट कर सकते हो, वैसे प्लैंक का, प्लैंक का मतलब तख्त होता है, तख्ता जो होता है उसको बोलते हैं। आगे देखिए, on July 26, 2017 he snapped ties with the new partners and returned to the BJP's embrace. फिर 26 जुलाई 2017 की बात है। अब देखिएगा ऑन लगाने का कारण ये रहा क्योंकि यहाँ पे जुलाई जो है वो जुलाई की बात नहीं है, ये 26 आ गया। अगर यहाँ 26 नहीं आता, डेट नहीं आती और केवल जुलाई होता, केवल मंथ का नाम होता, तो डेफिनेटली क्या होता, यहाँ पे इन आता। तो कह रहा है कि 26 जुलाई 2017 ये डेट, इस डेट पर क्या हुआ, ही स्नैप्ड टाई। स्नैप का मतलब क्या है, तोड़ लेना, रिश्ते तोड़ लेना, break, snap, splinter, crack, split, ये सब सिनोनिम्स हैं आपस में। ये स्नैप मैंने फिर से लिख दिया है, आपस में सिनोनिम्स हैं ये, इसका मतलब तोड़ लेना। तो ही फिर नीतीश कुमार के लिए है, उन्होंने तोड़ लिया। टाइज का मतलब रिश्ते, कनेक्शन, रिलेशन, किसके साथ में, न्यू पार्टनर्स, जो नए सहयोगी थे, नए इनके पार्टनर्स थे उनके साथ में, एंड रिटर्न्ड, और वो लौट गए। किसके पास लौट गए, to the BJP's embrace. Embrace का मतलब वैसे गले लगाना है ना, आलिंगन करना, क्लिंग करना, ये सब होते हैं, लेकिन आप यहाँ पे कह सकते हो बीजेपी के पास फिर चले गए, है ना। यहाँ पे बीजेपी एम्ब्रेस का मतलब बीजेपी के पास लौट गए, फिर से यूं कह सकते हो बीजेपी के जाके गले लग गए, यूं कह सकते हो, ठीक है।
तो कह रहा 26 जुलाई 2017 को उन्होंने फिर अपने नए जो पार्टनर्स थे उनके साथ संबंध तोड़ लिया और बीजेपी में जाके मिल गए, एनडीए में जाके मिल गए, कहने का मतलब ये है। फिर कह रहा है helped by an amoral agility and elastic ideological moorings Mister Kumar has outperformed expectations of political survival that his thin social base could yield in the normal course. देखो थोड़ी चीजें सीखने की यहां पे मिलेगी आपको। एक यहां एमोरल दे रखा है, एक वर्ड होता है मोरल, एक वर्ड होता है इमोरल और एक वर्ड होता है एमोरल। नैतिकता से संबंधित है, ये वो लोग हैं जो नैतिकता को मतलब पॉजिटिव चीजों का साथ देते हैं, ये वो लोग हैं जो नेगेटिव चीजों का साथ देते हैं। ये हैं, इनको मतलब ही नहीं होता ना पॉजिटिव से ना नेगेटिव से, कोई फर्क नहीं पड़ता इनको, कोई नैतिक है कि अनैतिक है, उसको बोलते हैं एमोरल। अगर न्यूट्रल स्टैंड आपका है, इनडिफरेंट आप हैं कोई चीज को लेकर, तो उसको बोलते हैं क्या, एमोरल। एजिलिटी का मतलब फुर्तीलापन होता है, है ना, एक्टिव होना होता है, तो एड्रोइटनेस, सेलेरिटी, निम्बलनेस, फुर्तीलापन, चुस्ती इसको बोलते हैं। हेल्प्ड का मतलब इनको सहायता मिली। किस चीज से सहायता मिली? इनका एक नेचर है कि भी एमोरल है, ना नैतिकता से मतलब ना अनैतिकता से मतलब है। एजिलिटी मतलब फुर्तीलापन। अब एमोरल तो एडजेक्टिव का काम करेगा, एजिलिटी यहाँ पे नाउन का काम करेगा, क्योंकि एन लग रखा है तो आर्टिकल लगा रखा है, तो इसका मतलब वर्ड्स काउंट करें आप कितने शब्द हैं, तो उसके बाद में we can see that two words are there. तो दो अगर शब्द हैं तो first word will be called adjective and second one will be called noun. तो ये नाउन हुआ, वो एडजेक्टिव हुआ। तो कह रहा है कि एमोरल एजिलिटी से हेल्प इनको मिली, ठीक है, इनको सहायता मिली एमोरल एजिलिटी से। And elastic ideological moorings, elastic का मतलब क्या होता है? इलास्टिक जो शब्द है इसका मतलब होता है प्रत्यास्थता को बोलते हैं, इलास्टिक का लचीलापन होता है। आइडियोलॉजिकल वैचारिक, मूरिंग्स का मतलब क्या है? मूरिंग्स का मतलब यहां तो ऐसा मान लो विश्वास या आप प्रिंसिपल मान लो, सिद्धांत मान लो। वैसे मूरिंग होता है लंगर, जैसे कि कोई नाव या शिप जो है वो बांधी जाती है ताकि वो नाव या शिप जो है किसी खूंटे से बांध देते हैं ताकि वो इधर उधर ना चली जाए, उसको मूरिंग्स बोलते हैं, ठीक है। तो आप कह सकते हो कि भाई इनको सहायता किस बात की मिली? सहायता मिली कि इनका एक स्टैंड रहता है कि ये एमोरल है, ना इनको नैतिकता से मतलब है ना अनैतिकता से मतलब है। उन्होंने इस एमोरल एजिलिटी का सहायता इनको मिली। और इलास्टिक आइडियोलॉजिकल मूरिंग्स, इनकी विचारधारा भी क्या है, डगमग रहती है, विचारधारा भी कोई फर्म स्टैंड इनका नहीं है, कोई दृढ़ स्टैंड नहीं है। इलास्टिक मतलब एक प्रकार लचीलापन है, है ना, कोई स्ट्रिक्ट नहीं है किसी बात को लेकर, इसकी इनको सहायता मिली। फिर इन सहायताओं के साथ में यहाँ पे क्या हुआ कि mister Kumar has outperformed. Outperform का मतलब होता है, कह सकते हो किसी से अच्छा परफॉर्म करना। कोई व्यक्ति है उससे अधिक अच्छा परफॉर्म करोगे तो आउट परफॉर्म करोगे।
तो उन्होंने जो एक्सपेक्टेशंस इनसे थी, जैसी आशाएं लोगों ने लगा रखी थी इनसे, जैसी कि इनकी पार्टी में इनसे आशाएं थी, उनसे ज़्यादा बेहतरीन परफॉर्म किया। और पॉलिटिकल सर्वाइवल, आशाएं किसकी? पॉलिटिकल सर्वाइवल की, कि ये राजनीति के अंदर सर्वाइव कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, उस राजनीतिक जो सर्वाइवल की एक्सपेक्टेशंस थी उससे अधिक अच्छा इन्होंने परफॉर्म किया। That his thin social base, thin social base का मतलब क्या है? थिन का मतलब यहां कमजोर से है, सोशल बेस का मतलब सामाजिक आधार, कि लोगों पर इनकी पकड़ कितनी है, समाज पर इनकी पकड़ कितनी है। कुड यील्ड, यील्ड जो होता है वो यहां पे इसका मतलब है प्रोड्यूस करना। वैसे यील्ड का घुटने टेकना भी होता है, लेकिन यील्ड का उत्पादन करना भी होता है, तो यहां तो प्रोड्यूस है, है ना, रिजल्ट ला कर देना है। तो जो इनका कमजोर सामाजिक आधार है वो मतलब यील्ड कर सकता है इन द नॉर्मल कोर्स का मतलब सामान्य परिस्थितियों में, ठीक है। कहने का मतलब यूं कहें आप कि भी मिस्टर कुमार जो है ना, उनको सहायता मिली उनके नेचर से, उनके रवैये से। उनका रवैया कैसा है, वो एक तो बहुत ही लिबरल विचारधारा के हैं, इनकी जो आइडियोलॉजिकल जो मूरिंग्स हैं, जो वैचारिक जो एक आधार है वो बड़ा ही इलास्टिक है, वो बड़ा ही एक कहें लचीला है, कहीं इन्होंने फर्म स्टैंड नहीं लिया है, कहीं पर भी ये दृढ़ या कट्टर होकर काम नहीं करते हैं। दूसरा, इनको नैतिक या अनैतिकता से मतलब नहीं है। इन चीज़ों के कारण उन्होंने जो इनसे आशाएं लगा रखी थी कि राजनीतिक रूप से सर्वाइव वो कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, इस चीज़ के अंदर उन्होंने बहुत बेहतरीन प्रदर्शन किया, उन आशाओं से भी ज़्यादा प्रदर्शन किया, जो कि कह सकते हो कि उनका सामाजिक बेस जो है, है ना, सर्वाइवल, ये पॉलिटिकल सर्वाइवल एक्सपेक्टेशंस की बात कर रहा है, पॉलिटिकल सर्वाइवल की बात कर रहा है कि हिज थिन सोशल बेस, जो उनका समा, जो कमजोर सामाजिक बेस है, could yield in the normal course. भी उनसे आशाएं तो ये थी कि उनका समाज पर होल्ड ज़्यादा है नहीं, सामाजिक जो बेस है इनका कमज़ोर है, तो वो नॉर्मल कोर्स में सामान्य परिस्थितियों में तो उनको मतलब सर्वाइव कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, ऐसा था कि हो सकता है कि सर्वाइव ना कर पाएं, लेकिन उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, ये कहना चाहता है। तो यहाँ पे स्नैप्ड का मतलब क्या है वो सीखा, एजिलिटी का मतलब क्या है ये सीखा, एम्ब्रेस जो वर्ड होता है इसका मतलब गले लगाना, आलिंगन करना, क्लिंग करना, हग करना, ये सब होते हैं। लेकिन एक और वर्ड इसके साथ होता है embarrass, E M B A double R A double S, इसका मतलब शर्मिंदा होना होता है, इसके लिए एक सिनोनिम होता है अबैश। ये शर्मिंदा होना, लज्जित होना होता है, ठीक है। मूरिंग्स का मतलब हमने जाना, इलास्टिक का मतलब जाना, इस इलास्टिक एक प्रकार से लचीले को बोलते हैं, तो सपल कह सकते हो इलास्टिक को, S U double P L E. इसको आप लाइद भी कह सकते हो, L I T H E. इसको आप फ्लेक्सिबल भी कह सकते हो। जो लचीला है, जो डगमग होता हो, अस्थिर हो, उसको बोलते हैं वॉलेटाइल भी कह सकते हो, ठीक है। और हमने सीखा कि भाई और तो इसमें क्या था, और तो इसमें यील्ड का देखा, यील्ड जो है वो घुटने टेकना, आत्मसमर्पण करना होता है, लेकिन यहाँ पे इसका मतलब प्रोड्यूस करना है। थिन का मतलब यहाँ पे कमजोर है, डेट अगर आएगी तो ऑन लगेगा, अगर मंथ या ईयर ही होता तो वहां पे इन लगाते। आगे देखिएगा, Mister Kumar claims of being a change maker. Mister Kumar, mister Kumar Nitish Kumar के लिए है, उनके क्लेम्स मतलब उनके दावे। क्या दावे करते हैं ये? ऑफ बीइंग, दावे करते हैं इस चीज के, चूंकि प्रेपोजिशन लग गया तो आईएनजी लगना था।
ये बी है वैसे तो, लेकिन ये I N G place इसलिए किया क्योंकि यहाँ ऑफ लगा रखा है। तो मिस्टर कुमार के जो दावे हैं कि वो एक चेंज मेकर हो सकते हैं, वो सत्ता में पलटी कभी भी दे सकते हैं, सत्ता पलट सकते हैं, तख्ता पलट कर सकते हैं इन गवर्नेंस, शासन में। अब ये क्लेम्स को देखकर वर है, वर ऑलवेज एग्जैजरेटेड, वो हमेशा ही अतिशयोक्तिपूर्ण थे, बढ़ा चढ़ाकर ही प्रस्तुत किया गया था। बात समझ में आ रही है? तो कह रहा है कि मिस्टर कुमार के जो दावे थे कि वो चेंज मेकर की भूमिका निभा सकते हैं गवर्नेंस के अंदर, सत्ता के अंदर, वो हमेशा ही ये दावे जो थे वो बढ़ा चढ़ाकर ही प्रस्तुत किए गए थे। एग्जैजरेट का मतलब होता है अतिशयोक्तिपूर्ण काम करना, नमक मिर्च लगाकर बातों को प्रस्तुत करने को बोलते हैं एग्जैजरेट। दो यद्यपि, दो जब लगता है तो कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट के लिए लगता है कि आगे जो भी स्टेटमेंट है विरोधाभास जताएगा। यद्यपि he did manage to pick up the shredded pieces, यद्यपि उन्होंने मैनेज तो कर लिया था। एक बात समझिएगा, जब आप किसी मैन वर्ब से पहले आप प्रयोग करते हैं डू का, डज का या डिड का, तो ऐसे केस में याद रखना कि वो इंफेसाइज करने के लिए करते हैं, जोर देते हैं इस बात पर, और इसका मतलब होगा ऐसा किया तो था, ऐसा होता तो है। अगर आप कहें कि आई स्पीक द ट्रूथ, मैं सच बोलता हूं, I do speak the truth, मैं सच बोलता तो हूं, तो इंफेसाइज करने के लिए है। यद्यपि उन्होंने मैनेज तो कर लिया था to pick up the shredded pieces, shredded का मतलब बिखरे हुए कह सकते हो, है ना, जो श्रेड का मतलब टुकड़े होते हैं, है ना, फ्रेगमेंट्स होते हैं, तो बिखरे हुए जो टुकड़े हैं ऑफ गवर्नेंस, सत्ता के, इन द स्टेट मतलब राज्य के, बिहार की बात कर रहा है, इन द इनिशियल ईयर्स का मतलब शुरुआती वर्षों में। यद्यपि भाई एक बात इन्होंने कही कि जो इनके दावे थे कि वो चेंज मेकर की भूमिका निभा सकते हैं, सत्ता में जब चाहें तब परिवर्तन ला सकते हैं, ये तो बढ़ा चढ़ाकर बोल ज़्यादा ही बोल दिया, मतलब ऐसा बोलने की जरूरत नहीं थी। फिर लेखक कह रहा है यद्यपि शुरुआती वर्षों के अंदर बिहार में सत्ता जो कि मतलब टूट टूट रही थी, सत्ता जो कि विखंडित हो रही थी, उन विखंडित या उन टूटी हुई सत्ता के जो टुकड़े थे उनको पिकअप करना, मतलब पिकअप किया उन्होंने, उठाया, उनको जोड़ा और सत्ता में एक सरकार स्थापित की, कह सकते हो बिहार में एक सरकार, एक, एक सुदृढ़ सरकार स्थापित की, ये काम तो जरूर उन्होंने किया है। आगे कह रहा है marginal improvements in education, health and local bodies allowed him some self-congratulatory indulgence, but the state's halting response to the COVID-19 pandemic has exposed glaring failures of governance. समझिएगा, मार्जिनल इंप्रूवमेंट्स का मतलब आंशिक, मार्जिनल का मतलब पार्टली कह सकते हो, मार्जिनल का मतलब क्या कह सकते हो, पार्टली, पार्टली का मतलब आंशिक, ज़्यादा नहीं है मतलब संपूर्ण नहीं है, पार्टली है। तो कह रहे हो कि मार्जिनल इंप्रूवमेंट, छोटे मोटे जो इंप्रूवमेंट्स हुए हैं, छोटे मोटे सुधार इन्होंने किए हैं, किस किस में, शिक्षा में किया है, हेल्थ स्वास्थ्य में किया है, लोकल बॉडीज स्थानीय जो निकाय हैं उनमें किया है, अलाउड हिम, इन चीज़ों ने, इन इंप्रूवमेंट्स ने उनको अलाउ किया, उनको अनुमति दी कि आप कुछ सेल्फ कॉन्ग्रेचुलेटरी इंडल्जेंस की वो खुद को बधाई दे सकते हैं। कॉन्ग्रेचुलेटरी का मतलब बधाई से संबंधित, इंडल्जेंस का मतलब संलिप्तता किसी भी काम में लगे रहने की जो चीज होती है, इंडल्ज होने की प्रवृत्ति होती है, उसको इंडल्जेंस बोलते हैं। तो कह रहे हैं कि मार्जिनल इंप्रूवमेंट्स इन एजुकेशन, तो आंशिक रूप से सुधार जो है शिक्षा में, स्वास्थ्य में और स्थानीय निकायों में, इन चीज़ों ने उनको सेल्फ कॉन्ग्रेचुलेटरी इंडल्जेंस दिया, मतलब खुद को बधाई दे सकते हैं इन कामों के लिए कि इन्होंने थोड़ा मोटा काम करवाया है इन इन क्षेत्रों में। लेकिन एक बात देखिएगा, the state's halting response, halting जो होता है, हॉल्ट का मतलब वैसे रुकना होता है, हॉल्ट का मतलब धीमा भी कर सकते हो, हॉल्टिंग का लड़खड़ाता हुआ या धीमा। तो आप देखिएगा हॉल्टिंग के लिए हेजिटेंट है, फॉल्टरिंग है, स्टटरिंग है, स्टम्बलिंग है, लड़खड़ाता हुआ। रेस्पॉन्स का मतलब जो भी उनकी प्रतिक्रिया रही, रेस्पॉन्स के साथ में प्रेपोजिशन क्या लगता है ये काफी बार हम चर्चा कर चुके हैं। रेस्पॉन्स के साथ में टू लगता है, ये बात आप अलग से भी नोट कर लीजिएगा, काफी बार हम इस चीज को देख चुके हैं। मैंने कल ही बताया था कि मेजोरिटी ही रूल होती है, तो यहाँ पे रूल बन गया। तो कह रहा है लेकिन स्टेट के जो होल्टिंग रेस्पॉन्स है, राज्य मतलब बिहार, बिहार का जो लड़खड़ाती हुई प्रतिक्रिया है किसको लेकर, कोविड नाइनटीन पेंडेमिक को लेकर, कोविड नाइनटीन वैश्विक महामारी को लेकर, इस रेस्पॉन्स ने एक्सपोज कर दिया है, पर्दाफाश कर दिया है ग्लेरिंग फेलियर्स। किस चीज का? ग्लेरिंग का मतलब स्पष्ट, ग्लेरिंग का मतलब जो साफ साफ दिख रहा है, ऑब्वियस, कंस्पिकस, फ्लैग्रेंट, स्ट्राइकिंग, बिल्कुल स्पष्ट। फेलियर्स का मतलब असफलताएं, असफलताएं किसकी? गवर्नेंस की, शासन की। बात समझ में आ गई कि ये कह रहा है कि लेखक ने दो बातें इसमें की है। एक बात शुरुआत में प्रशंसा की है कि ठीक है खुद को बधाई दे सकते हैं ये, क्योंकि इन्होंने एक छोटा मोटा सुधार किया है शिक्षा में, स्वास्थ्य में, लोकल बॉडीज में। लेकिन लेखक कह रहा है कि जो कोविड नाइनटीन को लेकर जो इनका रेस्पॉन्स रहा, लड़खड़ाती सी प्रतिक्रिया इनकी जो रही ना, उसके कारण इस इन्होंने बिल्कुल मतलब इनकी गवर्नेंस जो है, इनका शासन जो है, इनकी रूलिंग जो है बिल्कुल असफल रही, स्पष्ट रूप से इस चीज को एक्सपोज कर दिया है। बात समझ में आ गई? आगे देखिएगा, Bihar singularly failed in managing the return of nearly 25 lakh migrants from other states in the wake of the outbreak and abrupt lockdown of the economy. Bihar के बहुत सारे बच्चे चैनल पर जुड़े हुए हैं, बताना देखें ये जो कह रहा है लेखक अपने जो इनके जो पॉइंट ऑफ व्यू हैं क्या वो सही हैं, क्योंकि मुझे तो नहीं पता, राजस्थान में रहता हूँ, बिहार में क्या चल रहा है, लेकिन बिहार की राजनीति पर जो लेख है ये क्या नीतीश कुमार के बारे में ये सब चीज़ें सही हैं? आप अपने व्यूज जरूर से दीजिएगा। सिंपल अंग्रेजी में लिखना है ना, छोटे छोटे सेंटेंस बना के लिखना, बड़े सेंटेंसेस की ज़रूरत नहीं है अपने को, छोटे सेंटेंसेज, बिल्कुल सिंपल शब्द, ताकि आप आसानी से लिख पाएँ और अच्छा लिख पाएँ, ठीक है। बिहार सिंगुलरली फेल्ड, सिंगुलरली यहां पे एडवर्ब है, सिंगुलरली का मतलब है बहुत बड़े स्तर पर, सिंगुलरली का मतलब टू ए हाई एक्सटेंट कह सकते हो, है ना, अच्छे स्तर पर। तो बिहार बहुत बड़े स्तर पर फेल हुआ, असफल हुआ। इन मैनेजिंग, किस चीज में फेल हुआ? मैनेज करने में। अब ये इन का प्रभाव है कि आईएनजी लगाना पड़ा, प्रेपोजिशन के बाद में वर्ब आईएनजी फॉर्म में लगती है।
तो बिहार बहुत बड़े स्तर पर फेल हुआ। किस चीज में? The return of nearly 25 lakh migrants from other states, कि दूसरे राज्यों से, फ्रॉम अदर स्टेट्स दूसरे राज्यों से जो माइग्रेंट्स प्रवासी मजदूर हैं 25 लाख के करीब, नियरली का मतलब लगभग है, ये ऑलमोस्ट है, अबाउट है, ठीक है, नियरली का मतलब यहाँ पे ऑलमोस्ट या अबाउट है कि लगभग 25 लाख जो माइग्रेंट्स हैं अन्य राज्यों से जो लौटे हैं उनको मैनेज करने में असफल रहा। In the wake of, in the wake of का मतलब होता है क्या? इन द वेक ऑफ का मतलब के परिणाम स्वरूप या इस चीज को फॉलो करते हुए, तो फॉलोइंग या आफ्टर मैथ कह सकते हो या एज ए रिजल्ट ऑफ कह सकते हो। ये 25 लाख मजदूर लौटे क्यों थे? कारण था आउटब्रेक। आउटब्रेक का मतलब ये जो कोविड नाइनटीन फैला है अचानक से, बीमारी का अचानक से फैलना आउटब्रेक कहलाता है। अब्रप्ट, अब्रप्ट का मतलब कह सकते हो सडन, और फिर अचानक से लॉकडाउन आ गया ऑफ द इकोनॉमी मतलब अर्थव्यवस्था का पूरी सब गतिविधियां जो थी आर्थिक गतिविधियां उनको बंद कर दिया गया। इसके चलते चूंकि इनके पास रोजगार नहीं रहा और ये राज्य में लौटे, जब राज्य में लौटे तो इनको सही तरीके से मैनेज ही नहीं कर पाए। तो कह रहा है बिहार बहुत बड़े स्तर पर, सिंगुलरली मतलब बड़े स्तर पर, to a high extent, to a high degree, तो बहुत बड़े स्तर पर यहां पे ये असफल रहे। लिख सकते हैं, सिंगुलरली लिखा देता हूं मैं आपको, सिंगुलरली, सिंगुलरली का मतलब है to a high degree, to a high degree. तो ये कह रहे हैं कि भाई जो इनकी सरकार है बिहार जो है वो असफल रहा, काफ़ी ज़्यादा असफल रहा। 25 लाख जो मजदूर अन्य राज्यों से लौटे थे, है ना, आउटब्रेक के चलते या फिर अचानक से जो लॉकडाउन लग गया था इकोनॉमी में उसके चलते, फिर इस चीज़ को मैनेज करने में बिहार बड़े बुरी तरीके से असफल रहा। Testing levels are very low. Testing का जो स्तर है, टेस्टिंग मतलब कि भाई मरीज हैं उनका टेस्ट करना, है ना, टेस्टिंग लेवल्स जो हैं वो बहुत ही कम है, लेवल्स को देखकर आ रहा है। इन बिहार, बिहार में, and mister Kumar has remained aloof, और मिस्टर कुमार जो है वो तो बिल्कुल एकदम कहें कि न्यूट्रल रहे हैं, उदासीन रहे हैं, कोई फर्क ही नहीं पड़ा इनको, तो ये तो इनडिफरेंट रहे हैं। तो इनडिफरेंट, विड्रॉन या डिटाच्ड, मतलब बिल्कुल इन, इन्होंने अटैचमेंट दिखाया ही नहीं कि मुझे कुछ अपने आप से कुछ करना है, क्या अलग थलग नजर आए हर मोर्चे पर। अगर ऐसी बात करें कोविड नाइन्टीन को कैसे रेस्पॉन्ड इन्होंने किया उसकी बातें कर रहा है लेखक कि यहाँ पे इनकी जो प्रतिक्रिया थी बिल्कुल अलग थलग सी थी, बिल्कुल ये डिटाच रखा इन्होंने अपने आप को, दूर रखा इन चीज़ों से, उदासीन बनकर रहे। But the crisis has only reinforced him politically as things stand now. ये जो है ना एज द थिंग्स स्टैंड, इसका मतलब होता है वर्तमान में, इन प्रेजेंट सिनारियो, वर्तमान परिदृश्य में, वर्तमान स्थितियों में। लेकिन जो क्राइसिस है, कौन सा क्राइसिस है भाई ये? ये कोविड नाइनटीन वाला है, इसलिए दया आ रहा है, क्योंकि हम समझ गए क्राइसिस कौन सा है। क्राइसिस को देखकर है जा रहा है, लेकिन ये जो संकट आया है कोविड नाइनटीन का, इस संकट ने केवल इनको री एनफोर्स किया है। री एनफोर्स का मतलब होता है स्ट्रेंथन करना, मजबूती देना, S T R E N G T H E N, strengthen करना, मजबूती देना। लेकिन जो ये संकट आया है उस संकट ने इनको और स्ट्रांग बना दिया है। किस तरीके से? पॉलिटिकली स्ट्रांग बना दिया है, राजनीतिक रूप से स्ट्रांग बना दिया है। जैसा कि वर्तमान के हालात नजर आ रहे हैं उसको देखते हुए तो ऐसा ही लगता है।
आगे देखिए, the wide spread mobilisation against the CAA, ये सीएए याद आ रहा है आपको, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट की बात कर रहा है, नागरिक संशोधन अधिनियम की बात कर रहा है। वाइड स्प्रेड का मतलब व्यापक, मोबिलाइजेशन का मतलब भीड़ इकट्ठा हो जाना होता है, बहुत ज्यादा संख्या में लोगों का इकट्ठा हो जाना, जैसे कि मोबिलाइजेशन एलएसी पर देखा हमने, डिस्कस किया था पिछले कुछ सेशंस में, वैसा ही यहाँ पे है। तो कह रहा है सीएए के खिलाफ जो बहुत बड़े स्तर पर मोबिलाइजेशन हुआ, फोर्स्ड द बीजेपी, उस चीज ने बीजेपी को मजबूर कर दिया। फोर्स्ड का मतलब मजबूर कर दिया, किसको? बीजेपी को। बीजेपी राजनीतिक पार्टी तो द का प्रयोग है। टू अनाउंस, ये घोषणा करने की, इन जनवरी, जनवरी में, that he would continue to lead the NDA की वो कौन? नीतीश कुमार। वुड कंटिन्यू, वो लगातार जारी रखेंगे, टू लीड मतलब नेतृत्व करना एनडीए का, है ना, एंड द अलायंस और गठबंधन का, रिमेंड इनेक्ट, और जो गठबंधन है वो रिमेंड वो रहा, इनेक्ट का मतलब कुछ बिगड़ा नहीं, इसका जैसा था वैसा का वैसा रहा, ऐसा नहीं हुआ कि ये गठबंधन टूट गया हो। इनेक्ट का मतलब देख लो, होल है, एंटायर है, कंप्लीट है, फ्लॉलेस है, जिसमें कोई भी नुकसान नहीं हुआ, जैसा है वैसा का वैसा बना रहा, उसको इंटैक्ट बोलते हैं। काफी अच्छा वर्ड है, काफी बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट हो सकता है, नोट कर लीजिएगा। तो कह रहा बड़े स्तर पर जो मोबिलाइजेशन हुआ सीए के खिलाफ, उस मोबिलाइजेशन के कारण क्या हुआ कि बीजेपी जो है मजबूर हो गए। देखो सीएए से पहले द क्यों है, क्योंकि जितने भी एक्ट होते हैं जहां पर भी वर्ड एक्ट जुड़ जाता है वहां वहां पे द लगता है, चाहे द रोलेट एक्ट जैसे सुना होगा आपने, ठीक है, तो द लगेगा। तो कह रहा है कि बड़े स्तर पर जो मोबिलाइजेशन हुआ, भीड़ इकट्ठी हुई सीएए के विरोध में, उसके अगेंस्ट में, इस चीज ने बीजेपी को मजबूर कर दिया जनवरी में ये अनाउंस करने के लिए कि नीतीश कुमार ही लगातार एनडीए का चेहरा रहेंगे बिहार में, और इस प्रकार से गठबंधन जो है वो इनेक्ट रहा, कुछ बिगड़ा नहीं, इसका टूटा नहीं। The fate of many regional parties of the BJP in the past, for instance from leadership to secondary status as with the Shiv Sena in Maharashtra और even to extinction as it happened with Janata Rams in Gujarat, could have befallen the JDU too. तो कह रहा है द फेट मतलब भाग्य, किसका, ऑफ मैनी रीजनल पार्टनर्स, अनेकों क्षेत्रीय जो साझेदार हैं, क्षेत्रीय जो पार्टनर पार्टीज हैं, किसकी, बीजेपी की, इन द पास्ट भूतकाल में। अब लेखक कह रहा है कि ये ऐसा क्यों कहा लेखक ने कि भाई ये इनेक्ट रहा, क्योंकि इंटैक्ट रहा, क्योंकि यहां पे लेखक को लग रहा है कि पहले जो इतिहास है बीजेपी का, अभी हाल ही में देखें तो बीजेपी का जैसे जैसे पावर बढ़ा है, जैसे जैसे इसकी ताकत बढ़ी है, वैसे वैसे बीजेपी ने अपने जो घटक थे, अपने जो गठबंधन में मित्र पार्टी थी, उनको बाहर का रास्ता दिखाया है, उनको सेकेंडरी रोल दिया है, सब्सिडरी रोल दिया है। इसी के लिए कह रहा है कि कह रहा है कि जो भाग्य है अनेकों रीजनल पार्टीज का बीजेपी के साथ जो पार्टनर्स थे पास्ट में, फॉर इंस्टेंस उदाहरण के लिए, from leadership to secondary status, कभी पार्टी नेतृत्व में थी, पार्टी लीडरशिप में थी, जिस मान लो पार्टी के साथ गठबंधन किया, जैसे महाराष्ट्र है तो शिवसेना के साथ किया, शिवसेना कभी दोनों मतलब अगर गठबंधन में आ भी गए तो पहले लीडरशिप के रोल में था, फिर रोल घटाकर क्या कर रेलीगेट कर दिया, घटा दिया और क्या कर दिया, सेकेंडरी कर दिया रोल। तो कह रहा है कि जैसे नेतृत्व से लेकर सेकेंडरी स्टेटस, जैसे कि शिवसेना के साथ हुआ महाराष्ट्र में, और इवन या फिर इवन भी टू एक्सटिंक्शन या फिर लुप्ति कर दिया कि उनको पार्टी को बाहर का रास्ता ही दिखा दिया। एक्सटिंक्शन का मतलब लुप्त हो जाना, विलुप्त हो जाना। As it happened with Janata Rumps in in Gujarat. Rumps का मतलब होता है जो रिमाइंडर है, रिमेनिंग है, रिमेनिंग पार्ट है, रेमिनेंट्स है, जो बचा हुआ पार्ट है उसको बोलते हैं। जैसा कि ये हुआ गुजरात में जनता रम्प्स के साथ में, मतलब उसकी जो पार्टी थी, उसके जो बचा खोचा छोटी मोटी पार्टी थी, उसके साथ जैसा गुजरात में देखने को मिला वैसा भी हो सकता है। Could have be fallen, तो ये जो चीज़ है वो हो सकता है कि ऐसा कर देते। कुड के साथ हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म है, तो याद रखना मॉडल है, मॉडल के साथ में तो we zero है, बेस फॉर्म है, और एच के साथ थर्ड फॉर्म आती है तो बी फॉलन है। बी फॉल का मतलब यहाँ पे है प्रभाव पड़ सकता था, प्रभावित कर सकता था। तो ये जो चीज़ है वो जेडीयू को भी, टू का प्रयोग हम उस शब्द के ठीक बाद में करते हैं जिस पर आपको इंफेसिस डालना है, जिस पर जोर डालना है, जिसकी आप बात करते हो। तो कह रहा है कि ये जो चीज़ है वो जनता दल को भी प्रभावित कर सकती थी। बात समझ में आ गई कि आपको? रिपीट कर रहा हूं। कह रहा है कि भाई यहाँ पे जो रीजनल पार्टी, क्षेत्रीय जो पार्टी है ना, बीजेपी के जो घटक थे, बीजेपी के जो पार्टनर्स रहे हैं, उनका जो भाग्य जैसा पास्ट में रहा है, कैसा उदाहरण दिया है फॉर इंस्टेंस, उदाहरण के लिए कि नेतृत्व से लेकर सेकेंडरी स्टेटस तक डाल दिया बीजेपी ने, जैसे कि महाराष्ट्र में शिवसेना के साथ किया, और यहां तक कि पार्टी को विलुप्त भी कर दिया, एक्सटिंक्शन तक धकेल दिया, जैसे कि हैपन हुआ था गुजरात में जनता रम्स के साथ में। ठीक है, ये जो चीज़ है ये यहाँ पे जनता दल यूनाइटेड प्रभावित कर सकती थी, लेकिन चूंकि वहां की जनता ने साथ दिया है, वहां की जनता ने पूरी तरीके से सपोर्ट दिखाया है, तो बीजेपी ने मजबूर होकर कहा कि एनडीए का चेहरा वही रहेंगे। आगे देखिएगा, succession of one crisis after another including the Chinese aggression now has forced the BJP to abandon any plans it may have had to relegate Mr. Kumar to a subsidiary role in the state. दो तीन शब्द हैं, देखो रेलीगेट है, रेलीगेट का मतलब होता है किसी आ, मतलब प्रमोट करते करते हो ना, उन्नत करना, प्रमोट करना, बढ़ाना, उसको रेलीगेट करने मतलब आ, निचले पोजीशन पर भेज देना, है ना, to send to a lower position, उसको बोलते हैं रेलीगेट। एक है सब्सिडियरी, सब्सिडियरी का मतलब सहायक कह सकते हो, अधीनस्थ कह सकते हो, है ना, या फिर कहें कि जो मुख्य नहीं हो, डोमिनेंट नहीं हो, उसको सब्सिडियरी बोलते हैं। अ सक्सेशन, सक्सेशन का मतलब है क्रमबद्ध, एक के बाद एक। तो सक्सेशन जो हुआ वन क्राइसिस आफ्टर अनदर, कि एक के बाद दूसरा संकट आया, ये जो क्रमबद्धता देखने को मिली, ये जो सक्सेशन देखने को मिला कि एक संकट के बाद दूसरा संकट, including the Chinese aggression now, जिसमें शामिल है हाल फिलहाल का चाइनीज अग्रेशन। आपने देखा गैलवन क्लैश हुआ था 15 जून को, चाइना और भारत की सेना आपस में भिड़ गई थी, तो उसकी बात कर रहा है, इसमें यह भी शामिल है। तो कह रहा है कि सक्सेशन एक के बाद एक मतलब संकट है, पहले कोविड 19 आया, फिर ये आ गया, तो ये जो चीजें आई ना, एक के बाद एक दुख आए, एक के बाद एक कष्ट आए, एक के बाद एक आपदा आई, संकट आए, इस सक्सेशन ने क्या किया है, हैज फोर्स्ड, मजबूर कर दिया है बीजेपी को टू अबेंडन एनी प्लान्स। किसके लिए? कि वो कोई भी जो योजना है, कोई भी जो प्लान्स है उसको अबेंडन कर दे। अबेंडन का मतलब छोड़ दे, अबेंडन का मतलब रिलिंक्विश कर दे, रिलिंक्विश कह सकते हो इसका, कि ये कोई भी जो इसकी योजना है उसको छोड़ दे, कैसी योजना? It may have had to relegate, जो योजना, इट यहाँ बीजेपी के लिए है, जो योजना may have had to, it may have had to, may का मतलब है हो सकता है, हैव हैड मतलब कर दिया होता इसने, शायद इसने कर दिया होता मिस्टर कुमार को रेलीगेट कर दिया होता, मिस्टर कुमार को डिमोट कर दिया होता और कहां भेज दिया होता, सब्सिडियरी रोल में, अधीनस्थ की भूमिका में ला दिया होता इस राज्य में, बिहार में, लेकिन करने नहीं दिया क्योंकि यहाँ पे नीतीश कुमार का भाग्य जो है वो यहाँ बुलंदियों पर कह सकते हो, नीतीश कुमार के भाग्य ने साथ दिया, ये कह सकते हो कि एक के बाद एक संकट आए और ये जो क्रमबद्धता देखने को मिली आपको, ये जो एक के बाद एक संकट की क्रमबद्धता देखने को मिली जिसमें चाइनीज अग्रेशन भी शामिल है, इस चीज ने क्या किया है, इस चीज ने बीजेपी को मजबूर कर दिया है कि वो कोई भी इसकी योजना है जो कि हो सकती थी कि ये क्या करते, ये यहाँ पे अब ये may have plus third form है, इसका मतलब है तो पास्ट में ही, क्यों मॉडल के साथ में have plus third form past का सूचक होता है कि ऐसा हो गया होता कि मिस्टर कुमार को रेलीगेट करके, डिमोट करके किसी निचली पोजीशन पर भेज के अधीनस्थ की भूमिका में ला देते, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। फिर कह रहा है with the BJP and the JDU clinging to each other, clinging का मतलब चिपकना है, एक दूसरे से चिपकना, जुड़कर चलना, तो बीजेपी और जेडीयू एक दूसरे के साथ, ईच अदर का प्रयोग इसलिए होता है क्योंकि दो की बात कर रहे हैं, बीजेपी है और जेडीयू है, अगर दो से अधिक होते तो यहां पे ईच अदर के स्थान पे हमें प्रयोग करना पड़ता वन अनदर का, याद रखिएगा। तो कह रहा है बीजेपी और जेडीयू जो एक दूसरे से चिपके हुए हैं, जुड़े हुए हैं, the social combination of large section of the upper and middle caste, तो जो सोशल कॉम्बिनेशन है, सामाजिक जो एक कह सकते हो कॉम्बिनेशन है, कॉम्बिनेशन का मतलब आप कह सकते हो ताना बाना है, कॉम्बिनेशन का मतलब जो साथ में जुड़कर चल रहे हैं, तो सामाजिक जो कॉम्बिनेशन है किसका, बड़े बड़े तबकों का, बड़े तबके कौन से, अपर एंड मिडिल कास्ट, जो ऊंची जाति है, जो बीच वाली जाति है, दलित्स हैं, है ना, ये सब जो कॉम्बिनेशन है, ये कॉम्बिनेशन जो प्रोपेल करता है, प्रोपेल का मतलब धक्का देना, पुश करना, प्रोपेल का मतलब एनकरेज करना, प्रोपेल का मतलब इंस्पायर करना, ठीक है, ये जो है प्रोत्साहित करता है दैम उनको, अपीयर्स टू बी फॉर्मिडेबल, कि वो अभी भी क्या है, लगता है देखने पर कि फॉर्मिडेबल है। फॉर्मिडेबल का मतलब भयानक हो सकता है, फॉर्मिडेबल मतलब बहुत बड़ा, बहुत भयंकर हो सकता है, है ना, ऐसा जिसको कोई हरा ही नहीं सकता हो। तो कह रहा है कि बीजेपी और जनता दल एक साथ जुड़े हुए हैं और सामाजिक जो ताना बाना है, कॉम्बिनेशन जो है ना, किसका, बड़े बड़े तब बड़े जो तबके हैं, अपर मतलब लार्ज सेक्शंस, अपर और मिडिल कास्ट का और दलित का, इनका जुड़ाव ही कुछ ऐसा है राज्य के अंदर, है ना, जो कि उनको बनाता है, किनको, बीजेपी को और जेडीयू को बनाता है। ऐसा लगता है कि ये फॉर्मिडेबल है, इनको कोई हरा ही नहीं सकता, बड़े ही भयंकर फॉर्म में है, बड़े ही ताकतवर हैं। आगे देखिए, the opposition is in chaos. Chaos का मतलब अव्यवस्था, कैओस का मतलब होता है डिसऑर्डर, कैओस का मतलब डिसऑर्डर, अव्यवस्था। तो जो ऑपोजिशन है, विपक्ष है, विपक्ष, अब देखो एक बात यह भी है कि विपक्ष बहुत कमजोर है, इसलिए भी बड़ा चांसेस बनते हैं कि यही मुख्यमंत्री फिर से बनकर आए। तो विपक्ष जो है बिल्कुल अव्यवस्थित है। अब कह रहा है हिज फादर, ये हिज फादर किसके लिए, तेजस्विनी के फादर, मतलब लालू प्रसाद यादव की बात कर रहे हैं। तो तेजस्विनी के जो पिता हैं वो मतलब यहाँ तेजस्वी यादव जो है उनके पिता हैं वो जेल में हैं। सिबलिंग्स का मतलब भाई बहन को बोलते हैं, उनके जो भाई बहन हैं वो प्लेइंग स्पॉयलर्स, वो मतलब बिल्कुल बिगाड़, खेल बिगाड़ने वालों की भूमिका में है। स्पॉइल का मतलब बिगाड़ना, खराब कर देना, ठीक है। तो उनके जो भाई बहन है, पिता तो जेल में, भाई बहन है वो गेम बिगाड़ने वाले हैं। And party senior sulking, sulking का मतलब नाराज होना होता है, मोरोज कह सकते हो या फिर एंग्री कह सकते हो, है ना, बैड टेम्पर्ड कह सकते हो, सलन कह सकते हो, ये सब कह सकते हो। और पार्टी सीनियर्स और पार्टी के जो वरिष्ठ नेता हैं वो नाराज हैं, तो इसके चलते तेजस्वी यादव जो है वो स्ट्रगल कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं कि आरजेडी को दिशा दें। स्टीयर का मतलब होता है गाइड करना, स्टीयर का मतलब गाइड करना, गाइड करने का मतलब समझ ही गए आप, मतलब मार्गदर्शन करना एक प्रकार से, ठीक है। तो मतलब तेजस्वी के सामने समस्याएं बहुत है, पिताजी जेल में, भाई बहन तो खुद खेल बिगाड़ने वाले हैं, और सीनियर्स जो है पार्टी के वो नाराज हैं, तो इसके चलते ये संघर्ष कर रहे हैं आरजेडी को गाइड कैसे करें, आगे कैसे लेकर चलें। द कांग्रेस, फिर राजनीतिक पार्टी का नाम है, द का प्रयोग है। लैक्स विजन का, लैक्स का मतलब कमी होना, इनके पास विजन की कमी है, इनको ये नहीं पता कि भविष्य में करना कैसे है, किस पर रणनीति बनानी है। स्ट्रेटेजी एंड लीडरशिप, इनके पास स्ट्रेटेजी की कमी है, रणनीति की कमी है, इनके पास नेतृत्व की कमी है। विपक्ष की बात कर रहा है कि आरजेडी तो वैसे खत्म हो गया, कांग्रेस की बता दी, कांग्रेस में ना विजन है, ना स्ट्रेटेजी है, ना लीडरशिप है। Mister Kumar may not even need, तो मिस्टर कुमार को हो सकता है, मे का मतलब हो सकता है, नॉट इवन नीड की आवश्यकता भी नहीं हो, भी आवश्यकता भी नहीं हो, to use all his manipulative skill. Manipulative का मतलब वही रणनीति कौशल, युक्ति कौशल वाली जो कुशलताएं हैं, स्किल्स हैं, इनकी दक्षता है, उसको यूज ही ना करना पड़े दिस टाइम, इस बार कि इनको जरूरी नहीं पड़े तरकश के हर तीर को यूज करने की। इनके पास तो फिलहाल एक एडवांटेज है, एक ऐसी अपॉर्चुनिटी है कि आराम से ये सत्ता में आ सकते हैं, क्योंकि विपक्ष बहुत कमजोर है। फ्रेंड्स और फौज, फ्रेंड्स का मतलब मित्र, फौज का मतलब दुश्मन, फौज का मतलब दुश्मन है। फो के लिए आप यूज कर सकते हैं एनिमी, ठीक है, फो के लिए आप कह सकते हैं होस्टाइल, और फो के लिए आप कह सकते हैं एंटागोनिस्ट। ये सब सिनोनिम्स हैं इसके, फो के, एंटागोनिस्ट। तो कह रहा है फ्रेंड्स और फोज, चाहे मित्र हो चाहे शत्रु हो, he is one step ahead, वो एक से एक स्टेप आगे हैं, चाहे मित्रों से भी मान लो, शत्रु में भी मान लो, वो एक स्टेप आगे हैं। अहेड के साथ ऑफ लगता है, किससे? ऑफ देम ऑल, उन सभी में, उन सभी में, मित्रों में भी शत्रुओं में भी एक स्टेप आगे चल नीतीश कुमार इसकी बात कर रहा है। तो पूरा पूरा एडवांटेज नीतीश कुमार को है इस बार के चुनाव में, ये कहना चाहता है। आ जाइए रिवीजन पर। कॉम्प्रहेंसिव का मतलब होता है समग्र, मतलब संपूर्ण, तो एक नंबर को जोड़िएगा किससे? संपूर्ण, एग्जॉस्टिव, बी से जुड़ेगा। फिर दो नंबर है एक्सप्लिसिटली, एक्सप्लिसिटली का मतलब होता है स्पष्ट रूप से, तो क्लियरली यहां पे है, दो नंबर जुड़ेगा डी से। तीसरा जो है इनकम्बेंट, इनकम्बेंट का मतलब होता है पदासीन, जो वर्तमान में है, तो इसके लिए जुड़ेगा करंट, तो यहां पे जुड़ेगा सी। फिर चार और पांच है, इसमें देखो बोन होमी का मतलब मित्रता होती है, मित्रता के लिए यहां पे वर्ड आएगा फ्रेंडलीनेस। और एक सरोगेट है, सरोगेट का मतलब सब्सटीट्यूट होता है, तो यहां पे एक वर्ड आएगा ए, सब्सटीट्यूट मतलब विकल्प कह सकते हो, रिप्रेजेंटेटिव को भी कह सकते हैं, किसी का प्रतिनिधि हो, किसी के स्थान पर कोई काम कर रहा हो उसको सरोगेट, सरोगेट मदर है, कोई एक महिला के स्थान पर दूसरे, अ, महिला जो है वो बच्चे को जन्म दे तो वो सरोगेट मदर कहलाती है, इसी हिसाब से वो सरोगेट का सब्सटीट्यूट बना है। आगे देखिए ट्रांसलेशन है, तो आजकल हम केवल दो सी के बारे में सुनते हैं, कोरोना वायरस और चाइना।
कोरोना वायरस में सी है, चाइना में सी है। बड़ा इंटरेस्टिंग बात कही थी। ये रविशंकर प्रसाद जो है बीजेपी के नेता, उनके द्वारा कहा गया एक स्टेटमेंट था। आजकल हम केवल दो सी के बारे में सुनते हैं, आजकल को बोलते हैं नाउएडेज, और नाउएडेज बीच में भी आ सकता था। हम सुनते हैं तो वी, हम केवल सुनते हैं केवल ओनली हियर, और किसी के बारे में तो हियर के साथ में ऑफ लग जाएगा। दो सी याद रखना, जो भी लेटर होता है ए बी सी डी ऐसे कुछ भी, उसका बहुवचन बनाने का तरीका होता है कि उसके साथ अपोस्ट्रोफे लग जाता है। तो यहाँ पे सीज ऐसे कर सकते थे हम, लेकिन देखो ये सीज ऐसे लिख रखा है क्योंकि ये जो है स का उच्चारण दे रहा है तो हिसिंग साउंड है, इसलिए एस के बाद में अपोस्ट्रोफे आया है। वैसे बहुवचन बनाने का तरीका ये है, जैसे ए का बहुवचन करना है तो एज करोगे, बी का बहुवचन करना है तो बीज करोगे, सी का बनना तो ऐसे चाहिए था लेकिन इसको ऐसे, क्योंकि ये स जो है पहले से इसकी ध्वनि है सी की, इस कारण से ऐसे बनाया गया है। ठीक है, तो ये अपोस्ट्रोफे एस लगा के लेटर का बहुवचन बनाया जा सकता है। तो आजकल हम, आजकल का नाउएडेज हम केवल सुनते हैं we only hear of only two C's, कौन कौन से, कोरोना वायरस और चाइना। जब चीन के लोगों ने एलएसी पर दबाव बनाना शुरू किया तो हमारे सैनिकों ने उपयुक्त जवाब दिया। जब चीन के लोगों ने, तो when people of from चीन, पीपल ऑफ चाइना कर सकते हो या पीपल फ्रॉम चाइना कर सकते हो, कोशिश करी तो दबाव बनाना शुरू किया। अच्छा, यहाँ पे शुरू किया दबाव बनाना तो बिगेन कर सकते हो आप, ये थोड़ा गलत लिख दिया मैंने, है ना, यहाँ पे कर सकते हो began to, began to, B E G A N कर दीजिएगा, बिगेन टू टू क्रिएट, है ना, उन्होंने दबाव बनाना शुरू किया, began to create pressure on NAC, ठीक है। तो यहाँ पे जब चाइना के लोगों ने दबाव बनाना शुरू किया, began to create pressure on LAC, LAC पर, तो हमारे सैनिकों ने उपयुक्त जवाब दिया। उपयुक्त के लिए बी फिटिंग यूज किया है, याद रखिएगा, बी फिटिंग का मतलब उपयुक्त होता है। तो हमारे सैनिकों ने उपयुक्त जवाब दिया, तो आवर सोल्जर्स दिया गेव, उनको जवाब दिया तो दैम, दैम नहीं लिखो तो भी मैंने उनका नहीं लिखा है तो दैम हटा भी सकते हैं। ए बी फिटिंग रिप्लाई, एक उपयुक्त जवाब, समझ गए। नेक्स्ट देखिए, जब हमारे प्रधानमंत्री कह रहे हैं तो when our prime minister is saying, prime minister कह रहे हैं तो कोई भी काम कर रहे हैं तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस हुआ, तो our prime minister is saying, जब तो व्हेन लगा दिया, कि दैट लगा दिया, हमारे जवानों का बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा, कह रहे हैं कि the sacrifice of our jawans, है ना, the sacrifice of our soldiers भी कर सकते हो, द सेक्रीफाइस बलिदान किसका, आवर जवान्स, हमारे जवानों का, नहीं जाएगा वोंट गो। अब ये वोंट गो ही आएगा, वुड नॉट मत करना क्योंकि देखो इज सेइंग प्रेजेंट में दे रखा है तो पास्ट में नहीं जाएगा। व्यर्थ को बोलते हैं इन वेन, वो व्यर्थ में नहीं जाएगा। तो कह रहा है कि इट हैज अ मीनिंग, इसका मतलब क्या है, राष्ट्रीय सुरक्षा के संबंध में है, तो इट हैज ए मीनिंग के संबंध में को बोलते हैं इन टर्म्स ऑफ राष्ट्रीय सुरक्षा, नेशनल सिक्योरिटी। तो जब व्हेन हमारे प्रधानमंत्री आवर प्राइम मिनिस्टर कोई भी काम कर रहे हैं तो ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो गया, तो इज सेइंग क्या कह रहे हैं कि the sacrifice of our jawans नहीं जाएगा, फ्यूचर इंडेफिनिट होगा, नहीं कोई भी काम होगा, होगा, गा गे गी आता है तो इसमें फ्यूचर इंडेफिनिटली लगाते हैं, सिंपल फ्यूचर लगाते हैं, तो इसलिए वोंट गो कैसे व्यर्थ में, इन वैन। तो कह रहा है कि इस बात का अर्थ क्या है, तो इट हैज़ ए मीनिंग या इट मीन्स भी कर सकते हो, है ना, in terms of national security, राष्ट्रीय सुरक्षा के संबंध में है। आ जाइए ईडियम्स एंड फ्रेजेस पर। Hit the nail on the head, तो नेल समझते ही आप कील होती है, तो कील जैसे मैं थ्री डी तो नहीं बना पाऊंगा, तो इस प्रकार की होती है ना कील, ये जो टॉप होता है इसका, इस पर हिट करना, इस पर हिट करना, तो बिल्कुल सही जगह पे हिट करना, तो डू और से द एग्जैक्ट थिंग, बिल्कुल ठीक का, काम करना या ठीक बात कहना। फिर है to play ducks and drakes, इसका मतलब होता है मूर्खतापूर्ण काम करना या इनकंसिस्टेंटली काम करना, इसको बोलते हैं to play ducks and drakes. Play ducks and drakes का मतलब क्या है, मूर्खतापूर्ण काम करना या अनियमित तरीके से काम करना, उसको डक्स एंड ड्रैक्स बोलते हैं। इसका ज़्यादा खर्चा करना भी हो जाता है, मूर्खतापूर्ण खर्चा करना भी हो सकता है। Like a cat on hot bricks, भाई ईंट है और वो गर्म है, हॉट है, उस पर कोई बिल्ली बैठी है तो बिल्ली किस हालत में होगी, डेफिनेटली दुख ही होगा, कष्ट ही होगा, पेन ही होगा। और अगर ईंट पर बैठी है, बैठना भी है लेकिन है भी हॉट, इसका मतलब यहाँ पे वो नर्वस। कई बार जैसे इंटरव्यू में जाते हैं, अब इंटरव्यू को फेस भी करना है और मन भी नहीं है, कॉन्फिडेंस भी नहीं है, तो नर्वस होते हैं, तो वेरी नर्वस। तो ये आपका आज का एडिटोरियल था, जरूर से सभी लोग जमकर लाइक कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मिलेंगे कल शाम पाँच बजे, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।